नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube चैनल PFP में। आज हम दिवीज़ लैबोरेटरीज़ के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि अपने ऑल टाइम हाई से रीजनेबली नीचे आ चुका है, अपने 200 डेज़ के मूविंग एवरेज पर ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पर निवेश करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, करना है तो कैसे करना चाहिए, हमारी एक्यूमुलेशन की स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले रिजल्ट्स पर नजर डाल देते हैं। सितंबर क्वार्टर के जो रिजल्ट्स आए हैं, नेट सेल्स हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 13.62% बढ़ता हुआ नजर आया, नेट प्रॉफिट 16.72% बढ़ा है और एबिटा में 10.92% की जंप देखने को मिली। तो ओवरऑल नंबर्स हमें अच्छे नजर आते हैं, डिसेंट नजर आते हैं। कंपनी के मार्केट शेयर के बारे में बात करें तो नेप्रोक्सेन और कफ सप्रेसेंट में 70% का शानदार मार्केट शेयर है, बहुत अच्छी बात है। प्रोडक्ट वाइज रेवेन्यू ब्रेकअप के बारे में बात करें तो कस्टम सिंथेसिस से 41% का रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन है, जेनेरिक से 49% और न्यूट्रास्यूटिकल से 10%। लोकेशन वाइज ब्रेकअप के बारे में बात करें, फोकस है यूरोप पर, 46.7% का कंट्रीब्यूशन यूरोप से आता है, एशिया से 12.2%, अमेरिका से 23.3%, इंडिया से 13.4% और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से 4.4%। तो मेन फोकस यूरोप पर है, बाकी इनका ज्योग्राफिकल डाइवर्सिफिकेशन ओवरऑल अच्छा देखने को मिलता है। फंडामेंटल रेशियोज के बारे में बात करें, रिटर्न ऑन इक्विटी 21% से ज़्यादा है, जो कि 5 ईयर एवरेज से बेहतर है। आर ओ सी 27% से ज़्यादा है, जो कि अपने 5 ईयर एवरेज से बेहतर नज़र आता है। नेट प्रॉफिट मार्जिन 28% से ज़्यादा है, जो कि 5 ईयर और 3 ईयर एवरेज से आपको बेटर होता हुआ नजर आया। अच्छी बात है, मार्जिन बेटर हो रहे हैं। Debt to equity ratio latest zero है, कंपनी पर कोई कर्जा नहीं है। तो फंडामेंटल रेशियोज तो बहुत अच्छे हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें, टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 51.95%, जिसमें से कुछ प्लेज नहीं है। Mutual fund 12.63%, other domestic institution 3.72%, FIIs 20.7%, retail category में 11% का स्टेक है। पिछले एक साल में म्यूचुअल फंड ने अपना स्टेक कम किया है, उनका ट्रेंड नीचे आ रहा है और एफ आई एज ने अपना स्टेक लगातार यहाँ पर बढ़ाया है। यही एक रीज़न हो सकता है कि ओवरऑल मार्केट इतनी नीचे आ रही है, फिर भी डिवीज लेबोरेटरीज में बहुत बड़ी गिरावट आपको देखने को नहीं मिली, क्योंकि एफ आई एज यहाँ पर आपको अभी भी होल्ड करते हुए नजर आते हैं। पॉसिबली है, अभी तो नया डेटा जब आएगा दिसंबर के बाद आएगा तभी पता चलेगा कि एफ आई एज ने क्या किया है, लेकिन जिस प्रकार का स्टॉक मूवमेंट है, कोई बड़ा स्टेक यहाँ पर कम किया होगा, उसके चांसेस हमें कम नजर आते हैं। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो इनका फाइनेंशियल ट्रेंड काफ़ी स्ट्रांग है। रेवेन्यू और प्रॉफिट हमें लगातार ग्रो होता हुआ नजर आया और नेट प्रॉफिट मार्जिन भी बेटर हुआ है, इसलिए प्रॉफिट की जो स्पीड है बढ़ने की वो रेवेन्यू से आपको बेहतर नजर आती है। 1,20,000 करोड़ की दिग्गज मार्केट कैप है, 4654 का लास्ट डेट प्राइस है जो कि 2.5% ऊपर है, 56 का पीई रेशियो है जो कि वैल्यूएशन वाइज हम बहुत महंगा नहीं कहेंगे लेकिन सस्ता भी नहीं कह सकते। तो ओवरऑल आपको फंडामेंटल्स तो बहुत अच्छे देखने को मिले, ग्रोथ अच्छी नजर आती है और वैल्यूएशन भी आपको स्लाइटली प्रीमियम साइड पे दिखाई पड़ते हैं।
स्टॉक के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि 5300 के लेवल से स्टॉक में गिरावट देखने को मिली। अप्रॉक्सीमेटली 15% का फॉल यहाँ पर दिखाई पड़ता है। फिलहाल ये स्टॉक अपने 20, 50 और 100 डेज़ के मूविंग एवरेज के नीचे है, लेकिन 200 डेज़ के मूविंग एवरेज पर आज ही सपोर्ट लेने के बाद हमें थोड़ी सी रिकवरी नजर आती है। डेली आरएसआई 42 है, स्लाइट रिकवरी यहाँ पर दिखाई देती है। ओवरऑल वीक ही चल रही है, उसमें कोई डाउट नहीं है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे वीकली चार्ट पर हमें नजर आता है जब भी स्टॉक में गिरावट हुई है पिछले कुछ सालों से 50 वीक्स के मूविंग एवरेज पर ये ट्रेड कर रहा है। अप्रॉक्सीमेटली 2018 के बाद आपको 50 वीक्स का मूविंग एवरेज ही एज ए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नजर आता है और वहीं से रिकवरी नजर आती है। मार्च में जब क्रैश भी हुआ था तब भी यही level as a strong support देखने को मिला और वापस तेजी देखने को मिली। तो फिलहाल भी स्टॉक उसी लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है। टू बी एग्जैक्ट जो 50 वीक्स का मूविंग एवरेज है वो 4392 का लेवल है। वीकली आरएसआई के बारे में बात करें तो वीकली आरएसआई 47.8 है। कई बार मैंने आपको बताया है कि ब्लू चिप शेयर्स में अगर वीकली आरएसआई 40-45 के जोन में आता है तो वो एक अच्छा होता है, वहाँ पर फ्रॉथ बिल्कुल नहीं होता, स्टॉक में रीजनेबल करेक्शन हुआ होता है, एक अच्छे सपोर्ट की तरह वो नजर आता है। तो उसी लेवल पर ही हमें आता हुआ नजर आता है। तो ये पॉजिटिव न्यूज़ है कि इसमें फ्रॉथ बिल्कुल भी नहीं है, स्टॉक ओवरबॉट आपको बिल्कुल नजर नहीं आता है। तो यहाँ पर रणनीति क्या होनी चाहिए? कंपनी तो अच्छी है, निवेश करने के लायक है, ऑफकोर्स लॉन्ग टर्म में यहाँ पर आप निवेश कर सकते हैं। तो हमारी रणनीति क्या होनी चाहिए? सबसे पहले हमें सपोर्ट देखने हैं, कौन से सपोर्ट यहाँ पर नजर आते हैं। चार्ट पर हमें दो सपोर्ट नजर आते हैं। सबसे पहले सपोर्ट को एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो आप देख पाएंगे जून में हमें तेज़ी देखने को मिली, स्टॉक ऊपर गया, उसके बाद इस लेवल पर रेजिस्टेंस लिया, गिरावट आई, उसके बाद वापस तेज़ी देखने को मिली और स्टॉक हमें ऊपर जाता हुआ नजर आया और फिलहाल स्टॉक में वापस गिरावट हो रही है। तो ये जो एक जोन है एक अच्छे सपोर्ट की तरह हमें नजर आएगा और 200 डेज का मूविंग एवरेज यहीं पर बनकर आता है। इसका जो 50 वीक्स का मूविंग एवरेज है वो भी यहीं पर बनकर आता है। वीकली आरएसआई में भी गिरावट हुई है, वो भी तकरीबन 45 के आसपास चल रही है। तो ये सारे पॉइंट्स को यहाँ पर मिलाकर जो ये पूरा जोन है 4400 से करके 4500, 4550 का जोन, ये एक अच्छे सपोर्ट की तरह नजर आता है। बाकी actually frankly speaking chart wise सिर्फ अगर हम देखेंगे तो ये कोई मेजर सपोर्ट नहीं है, लेकिन जो दूसरे पॉइंट्स मैंने आपको बताया एवरेजेस वाले, आरएसआई वाले, उस हिसाब से ये काफ़ी अच्छे सपोर्ट की तरह नजर आता है। दूसरा जो सपोर्ट है वो चार्ट वाइज बहुत ही अच्छा सपोर्ट है, जो कि है 4000 का लेवल। अब ये 4000 का लेवल चार्ट वाइज इतना ज़्यादा अच्छा सपोर्ट क्यों है? क्योंकि कई बार यहाँ पर स्टॉक ने रेजिस्टेंस लिया, पहली बार यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, फिर गिरावट हुई, फिर यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, गिरावट देखने को मिली, फिर से स्टॉक वहीं पर गया था, नीचे आ गया और एट लास्ट हमें यहाँ पर ब्रेकआउट देखने को मिला। तो इस हिसाब से ये स्टॉक ने ज़्यादा टाइम यहाँ पर 4000 के जोन में लिया है, रेजिस्टेंस लिया है। तो टेक्निकली सिर्फ अगर चार्ट देखते हैं, सिर्फ अगर कैंडल स्टिक देखते हैं तो इस हिसाब से 4000 का लेवल ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। लेकिन हमने देखा दूसरे जो इंडिकेटर्स हैं वो हमें 4500 के आसपास भी एक सपोर्ट दिखा रहे हैं। तो एक्यूमुलेशन स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए? तो यहाँ पर आप दोनों लेवल पे एक्यूमुलेशन कर सकते हैं। ऑफकोर्स कभी भी एक साथ पूरा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। तो जो पहला जोन है इस करंट मार्केट प्राइस के जोन पे आप यहाँ पर खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं और बाकी का इन्वेस्टमेंट 4000 पे किया जा सकता है।
इससे ज़्यादा गिरावट होगी उसके चांसेस मुझे बहुत कम नज़र आते हैं। अगर इतनी गिरावट होती है, बाय चांस अगर स्टॉक 4000 पे आ जाता है तो इसका वैल्यूएशन सस्ता हो जाएगा। स्टॉक गिरा है तो वैल्यूएशन सस्ता हो जाता है, तो इन्वेस्टर्स यहाँ पर और भी ज़्यादा इंटरेस्टेड हो जाएंगे, इन्वेस्टमेंट आना शुरू हो जाएगा, तो वापस आपको तेज़ी दिखाई पड़ सकती है। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप दोनों लेवल्स पे एक्यूमुलेशन करने के बारे में सोच सकते हैं। एक हिस्सा आप करंट मार्केट प्राइस में लगा दीजिए, करंट जोन में लगा दीजिए, पहले सपोर्ट पे लगाइए, और दूसरा जो हिस्सा है आप दूसरे जोन में इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। और कोई अगर स्टॉप लॉस के साथ काम करना चाहता है तो यहाँ पर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पर फिलहाल एक बाउंस बैक भी देखने को मिला है, तो ये जो सपोर्ट नजर आता है, अगर ये सपोर्ट टूट जाता है तो आप यहाँ पर एग्जिट कर सकते हैं। इस प्रकार से स्टॉप लॉस के साथ भी यहाँ पर काम किया जा सकता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ कोई फीडबैक दीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.